एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका translation गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Junior English Translation के exercise 91 के सॉल्यूशन को। तो Friends, इसमें जानेंगे आज हम लोग इसके translation के सॉल्यूशन को, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल पर आपको मिलेगा जी फॉर grammar और टी फॉर translation के वीडियोज़, यानी कि जितने भी पॉपुलर बुक्स हैं मैं वन बाय वन सबके अपलोड कर रहा हूं। तो यदि चाहते हैं आप भी उनके सॉल्यूशन को जानना, उनके Rules को जानना, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में प्रेस कर दें बेल आइकन को, जिससे हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। चलिए तो जानते हैं इस exercise में क्या है। तो सबसे पहले बता दूं कि इस पूरे exercise में आपको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में है, यानी चुका है, चुकी है, या ये आपने पढ़ा होगा चुका है, चुका हूँ, चुके हैं, लेकिन नहीं, केवल यही नहीं होता। इसके अलावा इसमें या है, या ऐसे य आकार या भी हो सकता है, या फिर आ है, जैसे मैंने खा लिया है या मैंने खाया है, है ना, तो आ है। इसी प्रकार से आपको बता दें तो ये हैं, है ना, या फिर ए हैं, है ना, हैं या हैं करके रहे, तो ये सब जो है सब प्रेजेंट परफेक्ट में ही आते हैं। और इसका स्ट्रक्चर जैसा कि आपने देखा होगा, हैव हैज़ के साथ भी थ्री लगता है। हैव हैज़ के साथ भी थ्री मैं पहले बता चुका हूँ आपको कि आई के साथ, है ना, आई के साथ, वी के साथ, और इसके अलावा आपको यू के साथ, और जो है जितने भी प्लूरल हैं, है ना, आई वी यू के अलावा जितने भी प्लूरल हैं उन सभी के साथ जो है वो आपका आ, आ, लगता है हैव, और इसके अलावा यानी आई वी यू को छोड़कर जो एक बच जाए उसके साथ लगता है हैज़। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपने पहले के वीडियोज़ में ये ऑलरेडी देख रखा होगा। चलिए तो अब सीधा शुरू करते हैं। मैंने खा लिया है, I have eaten. ठीक है, उसके बाद है मैंने ताजमहल देखा है, I have seen the Taj Mahal. फिर है मैं खेल चुका हूँ, I have played. हम लोग खा चुके हैं, we have eaten. हम लोगों ने श्याम को पीटा है, we have beaten Shyam. तुमने एक पक्षी मारा है, you have killed a bird. जो काउंटेबल कॉमन नाउन है उसमें ए एन लगेगा, तो बर्ड के पहले ए आपको लगाना है। आपने यह काम किया है, you have done this work. यह के लिए यहाँ दिस है। वह जा चुका है, he has gone. ही यहाँ पर एक है इसलिए इसके साथ हैज़ लगेगा, he has gone. V three सब में लगाना है। सीता आ गई है, सीता हैज़ कम। बच्चे स्कूल गए हैं, the children have gone to school. यहाँ पर बाई मिस्टेक जो है वो स्लेप्ट हो गया है ना, गॉन हो जाएगा, जाना का गॉन होता है, ये बाई मिस्टेक यहाँ पर हो गया। इसको उम्मीद करता हूँ आप करेक्शन कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और अगला है कि उसने मेरी कलम तोड़ दी है, है ना, उसने मेरी कलम तोड़ दी है, इसका हो जाएगा he has broken my pen. गायें आ गई हैं, द काउज हैव कम। उसने मुझे देखा है, ही हैज़ सीन मी। फिर है मैंने नहीं खाया है, आई हैव नॉट ईटन। तो हैव हैज़ के साथ यहाँ सब में भीतरी लग रहा है, ये ध्यान रखेंगे, वर्ब का तीसरा रूप। हम लोगों ने यह पेड़ नहीं काटा है, we have not cut this tree. तुमने उसकी मदद नहीं की है, you have not helped him. फिर है वह स्कूल नहीं गया है, he has not gone to school. शिक्षक नहीं आए हैं, the teacher has not come. इसका देखिए दो है, the teachers have not come, दोनों हो सकता है। कैसे? शिक्षक नहीं आए हैं, हिंदी में जो है वो पता नहीं चल रहा है कि एक शिक्षक या अधिक। आप सोचेंगे कि नहीं सर आए हैं, ऐसा आए हैं करके है तो प्लूरल होगा, नहीं कोई जरूरत नहीं। हम आदर सूचक वाक्यों के लिए कोई एक भी शिक्षक है तो हम कहेंगे कि शिक्षक नहीं आए हैं, है ना। और वैसे शिक्षक गण लगा देंगे तब क्लियर हो जाएगा बहुत सारे, लेकिन शिक्षक का दोनों मतलब होता है, एक शिक्षक भी एक से अधिक भी, क्योंकि यहाँ पर तो इसलिए हम एक मानकर बनाएंगे द, द, तो हो जाएगा the teacher has not come, और एक से अधिक मानकर बनाएंगे तो हो जाएगा the teachers have not come, यानी तब प्लूरल हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, मैंने झूठ नहीं कहा है, I have not told a lie. Tell का भी थ्री टोल्ड होता है, टोल्ड अ लाई हो जाएगा। उसने मुझे नहीं ठगा है, he has not cheated me. मैंने तुम्हें गाली नहीं दी है, I have not abused you. गाली देना का आपके translation के बुक में अब्यूज्ड है, बाकी कॉल नेम्स भी होता है एक फ्रेज के तौर पर गाली देना का, ठीक है। बहुत लोग कॉल नेम्स में समझते हैं कि पुकारना, लेकिन ऐसा नहीं है। इस प्रकार से यहाँ समाप्त होता है। टोटल 21 थे, आपने मिला लिए होंगे। कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके बताएं, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, और हाँ यदि आप अपनों का करते हो केयर तो इस वीडियो को कर दे शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।